नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी और इस वक्त आप अपना यूट्यूब चैनल देने हैं मकर संक्रांति की हार्दिक शुभकामनाएं। मकर संक्रांति होती क्या है भाई? सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि इस दिन से शादियां शुरू हो जाती हैं, मंगल कार्य शुरू हो जाते हैं, सर्दी भी टाटा बाय बाय होने लगती है। उतनी तो नहीं, लेकिन अब कलयुग हो गया है तो चीज़ें ऐसी हो गई हैं कि जो सर्दी दिसंबर में पड़ती थी वो जनवरी में पड़ती है और जो जनवरी में पड़ती थी वो फैब में पड़ती है। सूर्य का दक्षिणायन से उत्तरायण होने को ही मकर संक्रांति बोलते हैं। आप चलिए मकर संक्रांति पर सूर्य का दक्षिणायन से उत्तरायण होने पर हम क्या कर सकते हैं? इस दिन गंगा स्नान करना, भंडारा करना, हवन करना, खिचड़ी का दान करना, खिचड़ी खाना बेहद उत्तम है। इस दिन सीजन के फलों का दान करना चाहिए। इस दिन चौदह चीज़ों का दान करना चाहिए और वो चौदह चीज़ें या तो चौदह जुराबें या चौदह फल, जैसे आपने चौदह केले ले लिए या चौदह टमाटर ले लिए या चौदह कपड़े ले लिए या चौदह चुन्नी ले ली या चौदह शॉल ले लिए या चौदह कॉपियाँ ले ली, चौदह पेन ले लिए, कोई भी चौदह चीज़ों का दान करना चाहिए और हर घर के व्यक्ति को अलग अलग करना चाहिए। इस दिन खिचड़ी ज़रूर खानी चाहिए, इस दिन तिल ज़रूर खाने चाहिए, तिल का लड्डू खाना चाहिए, इस दिन दही भी ज़रूर खाना चाहिए। इसके साथ साथ आपको एक बात और बताऊंगी कि खुश और मस्त रहने की कोशिश करनी चाहिए, हर चीज़ उपायों से नहीं होती। इस दिन ब्राह्मण के दर्शन बहुत उत्तम होते हैं, इस दिन ब्राह्मण को नमस्कार करना बहुत उत्तम होता है, इस दिन अपने लिए नई घड़ी खरीदना बहुत उत्तम होता है, इस दिन गाय की सेवा करना बहुत उत्तम होता है, इस दिन गाय को केले खिलाना बहुत उत्तम होता है, इस दिन गाय को पालक खिलाना बहुत उत्तम होता है, इस दिन किसी ब्राह्मण को नए कपड़े या शॉल भेंट स्वरूप देना बहुत उत्तम होता है, इस दिन मंदिर में केले या घी का दान करना बहुत उत्तम होता है, इस दिन गुड़ खाना कंपलसरी है। कहते हैं आपका सूर्य बहुत स्ट्रांग हो जाता है जो लोग इस दिन गुड़ खाते हैं। इस दिन खिचड़ी के साथ गुड़ खाने का भी विशेषकर महत्व है, लेकिन खिचड़ी के दान का भी विशेषकर महत्व है। इस दिन गंगा स्नान का विशेषकर महत्व है। इस दिन गंगा स्नान करना भी जरूर चाहिए और गंगा जल पीना भी जरूर चाहिए। इस दिन गंगा मैया के किनारे बैठकर ग्यारह दीपक अगर जला दिए जाएं तो कितना भी पुराना पितृदोष क्यों ना हो, उससे आपका निवारण हो जाता है। इस दिन मंदिर में इत्र जरूर लगाना चाहिए। इस दिन काल सर्प के लिए रुद्राभिषेक करना, शिव पूजन करना बेहद उत्तम होता है। इस दिन घर में सत्यनारायण भगवान की कथा करना उत्तम होता है। इस दिन एक शंख में चावल भरकर मंदिर में दान करना या किसी जरूरतमंद व्यक्ति को दान करना बहुत उत्तम होता है। जितना मैंने लिखा नहीं था उससे ज्यादा तो मैं आपको बता चुकी हूँ। इस दिन मंदिर को गुब्बारों और पीले फूल से सजाना बेहद उत्तम होता है, क्योंकि सर्दी में गेंदा के फूल बहुत आते हैं। इस दिन अपने पितरों के नाम का तर्पण छोड़ना बेहद उत्तम होता है। इस दिन अपने पितरों के नाम का भंडारा करना बेहद उत्तम होता है। इस दिन अपने पितरों के मनपसंद कपड़े जो वो पहनते थे उन कपड़ों को ब्राह्मण को भेंट स्वरूप देना बहुत अच्छा होता है।